Hello friends, welcome back to the next video. दोस्तों, जैसा कि आपको पता है, जो इस सीरीज में हम लोग अभी physics class 12th इसका चैप्टर वन का Objective कवर कर रहे हैं। तो इसका पार्ट वन हम लोग यानी कि वन से थर्टी नंबर तक का क्वेश्चंस कवर कर चुके हैं। तो आज हम लोग थर्टी वन से सिक्सटी नंबर तक का क्वेश्चंस कवर करेंगे। तो अगर आपको इनका आंसर्स पता हो तो आप कमेंट कर सकते हैं। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। थर्टी फर्स्ट नंबर क्वेश्चन कह रहा है, आवेश क्यू से एक समान आविष्ट त्रिज्या आर के छल्ले के अक्ष पर केंद्र के अत्यंत निकट बिंदु पर वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता का व्यंजक है। तो जैसे कि चार ऑप्शन आपके सामने दिया हुआ है, तो इसका अगर राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, यानी कि ई इक्वल टू यानी कि वैद्युत तीव्रता equal to Q X upon four pi epsilon naught R cube. तो ये हो जाएगा इसका राइट आंसर। तो अगर मैं जिसमें वी वी आई लगाऊंगा तो वो क्वेश्चंस आपके लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट होगा, तो उसको आप ज़रूर ध्यान रखेंगे। तो थर्टी सेकेंड नंबर क्वेश्चन देखते हैं। कह रहा है साबुन के एक बुलबुले को जब आवेशित किया जाता है तो उसकी त्रिज्या, ऑप्शन नंबर ए है बढ़ती है, ऑप्शन नंबर बी है घटती है, ऑप्शन नंबर सी है अपरिवर्तित रहती है और ऑप्शन नंबर डी है शून्य हो जाती है। तो साबुन के एक बुलबुले को जब आवेशित करेंगे यानी कि उसको चार्ज करेंगे तो उसकी त्रिज्या यानी कि रेडियस पर क्या फ़र्क पड़ेगा, क्या इफेक्ट पड़ेगा। तो इसका जो राइट आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि बढ़ जाएगी, उसकी त्रिज्या जो है रेडियस क्या हो जाएगी, बढ़ जाएगी। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको आप ज़रूर ध्यान रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने है, विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण का एसआई मात्रक होता है, यानी इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट का एसआई मात्रक क्या होता है। तो चार ऑप्शन आपके सामने दिया हुआ है, तो इन चारों में से जो आंसर होगा वो अगर आपको पता है तो आप कमेंट कर सकते हैं, नहीं तो मैं इसका आंसर बता देता हूँ। तो इसका जो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि कूलम मीटर। कूलम मीटर ही विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण का एसआई मात्रक होता है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ज़रूर ध्यान रखिएगा इस क्वेश्चन को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जैसा कि आप देख पा रहे हैं, पांच विद्युतीय द्विध्रुव जिनमें प्रत्येक प्लस माइनस क्यू आवेश से बना है तथा एल दूरी से पृथक है, यानी एल दूरी पर सबको यह अलग अलग घिरे पृष्ठ में रखा जाता है। पृष्ठ के ऊपर कुल फ्लक्स होगा, यानी कि इलेक्ट्रिक फ्लक्स का मान कितना होगा। तो अगर इसका राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, यानी कि शून्य हो जाएगा, यानी कि इक्विपोटेंशियल सरफेस का जो है इलेक्ट्रिक फ्लक्स क्या हो जाता है, शून्य हो जाता है, इसलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा option number D. Next question है, तीन बिंदु आवेश फोर क्यू कॉमा क्यू तथा क्यू एक सरल रेखा पर क्रमशः x equal to zero, x equal to one by two metre तथा x equal to one metre दूरी पर रखे हैं। यदि आवेश क्यू पर परिणामी बल शून्य है तो क्यू का मान होगा। तो चार ऑप्शन आपके सामने दिया हुआ है, इसका राइट आंसर की बात करें तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि माइनस क्यू। परिणामी जो क्यू का मान जो होगा वो कितना हो जाएगा, माइनस क्यू हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है, एक समान विद्युत क्षेत्र में द्विध्रुव पर आरोपित बल युग्म आघूर्ण अधिकतम है जबकि द्विध्रुव की अक्ष तथा क्षेत्र की दिशा के बीच का कोण है, यानी कि द्विध्रुव की अक्ष और क्षेत्र की दिशा के बीच का कोण कितना होगा। तो अगर राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन नंबर बी यानी कि 90 डिग्री इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है, यदि किसी अल्प क्षेत्र डी ए पर विद्युतीय तीव्रता ई वेक्टर अभिलंब हो तब उस क्षेत्र पर विद्युत फ्लक्स होगा। तो इसका अगर राइट आंसर की बात करें तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि E dot D A, E dot D A हो जाएगा इसका राइट आंसर। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ज़रूर ध्यान रखेंगे इस क्वेश्चन को। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है, किसी घिरे सतह पर कुल विद्युत फ्लक्स पृष्ठ के भीतर स्थित कुल आवेश का होता है, यानी कोई घिरा सरफेस है उस पर कुल विद्युत फ्लक्स पृष्ठ के भीतर जितना कुल आवेश है उसका होता है, कितना गुना होता है। तो अगर इसका राइट आंसर की बात करें तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि वन बाई एप्सिलॉन नॉट गुना, यानी कि वन बाई एप्सिलॉन नॉट गुना हो जाता है इसका राइट आंसर। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है, किसी आवेशित समतल चादर, आवेशित है लेकिन समतल चादर है, के नज़दीक विद्युत तीव्रता यानी कि ई का मान होगा। तो अगर इसका राइट आंसर की बात करें तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि sigma upon two epsilon naught, sigma upon two epsilon naught. तो ध्यान रखेंगे, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है ये। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है, किसी आवेशित चालक के नज़दीक विद्युत तीव्रता का मान होता है। कोई आवेशित चार्ज बॉडी है उसके नज़दीक जो है इलेक्ट्रिकल तीव्रता यानी कि इंटेंसिटी का मान हो जाएगा। तो अगर इसका राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन नंबर ए यानी कि सिग्मा अपॉन एप्सिलॉन नॉट इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ध्यान रखेंगे आप। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसी आवेशित अनंत लंबे चालक बेलन के नज़दीक, यानी कि कोई अनंत लंबाई का बेलन है जो कि चालक है, के नज़दीक किसी बिंदु पर विद्युत तीव्रता यानी कि ई का मान होगा। तो इसका अगर राइट आंसर की बात करें तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि lambda upon two pi epsilon naught R. तो ध्यान रखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है, एक विद्युत द्विध्रुव एक पृष्ठ से घिरा है, पृष्ठ पर कुल फ्लक्स होगा, यानी कि एक विद्युत द्विध्रुव है, इलेक्ट्रिक डाइपोल है, वो एक पृष्ठ से घिरा हुआ है, तो पृष्ठ पर कुल फ्लक्स कितना हो जाएगा। तो ऑप्शन चार आपके सामने दिया हुआ है। तो इसका अगर राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन नंबर बी यानी कि शून्य, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, ज़रूर ध्यान रखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन कर रहा है, किसी वस्तु पर एक कूलम ऋण आवेश तब संभव है जब उसे दिए गए इलेक्ट्रॉनों की संख्या होगी, यानी कोई वस्तु है उस पर एक कूलम ऋण आवेश नेगेटिव चार्ज तभी संभव है जब उस पर इलेक्ट्रॉन की संख्या कितनी दी गई होगी। तो अगर राइट आंसर की बात करें तो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि six point two five multiply ten is to the power eighteen electron, इतना दिया होगा तभी उस वस्तु पर एक कूलम ऋण आवेश होगा। चलिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है पी आघूर्ण वाला एक विद्युत द्विध्रुव एक समान विद्युतीय क्षेत्र ई वेक्टर के साथ कोई कोण बनाता है, तब इस पर लगा बल आघूर्ण कितना होगा। तो अगर इसका राइट आंसर की बात करें तो हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर ए यानी कि P vector cross E vector, P vector cross E vector इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है पी आघूर्ण वाला एक विद्युतीय द्विध्रुव एक समान विद्युतीय क्षेत्र ई वेक्टर के साथ 90 डिग्री का कोण बनाता है, तब इस पर लगा बल आघूर्ण परिमाण में होगा। तो अगर इसका राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन नंबर ए यानी कि P dot E, P dot E यानी कि पी ई हो जाएगा, जबकि उसमें हुआ था पी क्रॉस ई हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन करा है पी आघूर्ण वाला द्विध्रुव अधिकतम बल आघूर्ण तब अनुभव करेगा जब पी वेक्टर तथा एक समान विद्युत क्षेत्र यानी कि ई वेक्टर के बीच कोण हो। तो अगर इसका राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन नंबर बी यानी कि 90 डिग्री इसका राइट आंसर हो जाएगा और ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है आपके बोर्ड एग्जाम के लिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन जैसे कि आप देख पा रहे हैं, एक वैद्युत द्विध्रुव के केंद्र से 100 सेंटीमीटर की दूरी पर दो बिंदु ए तथा बी स्थित है। ए अक्षीय बिंदु है जबकि बी निरक्षीय यानी कि विषुवत तलीय वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता ए पर ई वेक्टर है, तब बी पर तीव्रता होगी। तो अगर इसका राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन नंबर डी यानी कि minus E vector upon two इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन जो कि काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कह रहा है दो वैद्युत क्षेत्र रेखाएं एक दूसरे का किस कोण पर काटती है। दो वैद्युत क्षेत्र रेखाएं एक दूसरे को किस कोण पर काटती है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि दो वैद्युत क्षेत्र रेखाएं एक दूसरे को कभी भी नहीं काटती है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये आपके बोर्ड एग्जाम में पूछा जा सकता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है विद्युत आवेश का क्वांटम ईएसयू यानी इलेक्ट्रोस्टैटिक यूनिट में होता है। तो अगर इसका राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन नंबर ए यानी कि four point seven eight multiply ten to the power minus ten हो जाएगा इसका राइट आंसर। ये 2010 एनुअल एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा जा चुका है, इसलिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है ये। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन करा है एक विद्युतीय द्विध्रुव दो विपरीत आवेशों से बना है जिनके परिमाण plus three point two multiply ten to the power minus nineteen coulomb है एवं minus three point two multiply ten to the power minus nineteen coulomb है। उनके बीच की दूरी two point four multiply ten to the power minus ten metre है। विद्युतीय द्विध्रुव का आघूर्ण होगा यानी कि इलेक्ट्रिक डाइपोल मोमेंट का मान होगा। तो अगर इसका राइट आंसर अगर आपको पता है तो आप हमें कमेंट कर सकते हैं, नहीं तो अगर इसका राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन नंबर बी यानी कि seven point six eight multiply ten to the power minus twenty nine coulomb metre इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो ध्यान रखेंगे विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण का यूनिट जो होता है वो कूलम मीटर होता है, ध्यान रखेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये 2010 2011 दोनों ईयर पूछा जा चुका है। जो स्थिर विद्युतीय क्षेत्र होता है, स्थिर विद्युतीय क्षेत्र होता है, तो ऑप्शन जैसे कि चार ऑप्शन आपके सामने दिया हुआ है। तो अगर इसका राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, यानी कि संरक्षी होता है। स्थिर विद्युतीय क्षेत्र क्या होता है, कंजर्व्ड होता है, यानी कि संरक्षी होता है। तो काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ज़रूर ध्यान रखिएगा। जिसमें भी इंपॉर्टेंट कहा जाता है, वेरी इंपॉर्टेंट लगाया जाता है, ठीक, उसको आप ज़रूर ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन करा, मूल बिंदु पर एक धन आवेश क्यू स्थित है, जबकि x equal to two centimetre पर एक बिंदु धन आवेश टू क्यू स्थित है। तो जैसे कि चार ऑप्शन आपके सामने दिया है, तो इन चार ऑप्शंस में कौन सा राइट आंसर होगा? तो अगर इसका राइट आंसर की बात करें तो option number C right answer हो जाएगा, यानी कि आवेशों के बीच किसी बिंदु पर वैद्युत तीव्रता, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता शून्य हो सकती है, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। तो ये इतना इंपॉर्टेंट नहीं है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है, एक वैद्युत द्विध्रुव को वैद्युत क्षेत्र में रखा जाता है जो एक्स अक्ष पर दिष्ट है, एक्स अक्ष की ओर जाने पर बदलता है, पर वाई एवं जेड अक्ष की ओर अचल रहता है, यानी कि कांस्टेंट रहता है, बदलता नहीं है। यदि द्विध्रुव एक्स अक्ष पर स्थित हो तो कुल बल होगा, कुल बल कुल बल जो होगा, ये ऑप्शन नंबर चार आपके सामने दिया हुआ है, इनमें से कौन सा हो जाएगा? तो अगर इसका राइट आंसर आपको पता है तो आप कमेंट कर सकते हैं। अगर इसका राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन नंबर ए यानी कि एक्स अक्ष की ओर होगा, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन का है, एक ही पदार्थ के धातु के दो गोले ए तथा बी दिए हैं। एक ही पदार्थ का है धातु का दो गोला ए और बी, एक पर प्लस क्यू आवेश तथा दूसरे पर माइनस क्यू आवेश दिया गया है, यानी कि एक पर पॉजिटिव चार्ज दिया गया है, एक पर नेगेटिव चार्ज दिया गया है। तो चार ऑप्शन में से कौन सा इसका राइट आंसर हो जाएगा? तो इसका अगर राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन नंबर बी यानी कि बी का द्रव्यमान बढ़ेगा, ये इसका राइट आंसर हो जाएगा। ऑप्शन नंबर बी यानी कि बी का द्रव्यमान क्या हो जाएगा, बढ़ेगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, इलेक्ट्रॉन का विशिष्ट आवेश होता है, इलेक्ट्रॉन का विशिष्ट आवेश होता है यानी कि स्पेसिफिक चार्ज इलेक्ट्रॉन का कितना होता है। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, 2011 एनुअल एग्जाम में पूछा जा चुका है, इसलिए ये इंपॉर्टेंट बन जाता है। तो इलेक्ट्रॉन का विशिष्ट आवेश जो होता है वो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि one point eight multiply ten is to the power eleven coulomb per K G. तो ध्यान रखेंगे स्पेसिफिक चार्ज यानी विशिष्ट आवेश का यूनिट होता है कूलम पर केजी। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा वन पॉइंट एट गुना दस पे पावर ग्यारह कूलम पर केजी। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपको आपके बोर्ड एग्जाम में ये पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, डिबाई मात्रक है, डिबाई मात्रक है तो डिबाई जो मात्रक हो जाएगा तो चार ऑप्शन आपके सामने दिया है। तो इनमें से अगर राइट आंसर की बात करें तो ऑप्शन नंबर सी यानी कि विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण का, विद्युत द्विध्रुव आघूर्ण का एक मात्रक डिबाई भी होता है। तो ध्यान रखेंगे, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है।
तो दोस्तों अगला हम लोग जो है क्वेश्चंस, आगे का क्वेश्चंस अगले वीडियो में करेंगे, क्योंकि वीडियो काफ़ी बड़ा हो रहा है। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि इनमें आपको ट्वेल्थ की पूरी तैयारी कराई जाएगी और इनमें से एक भी Objective आपको बोर्ड एग्जाम में बाहर नहीं देखने को मिलेगा। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।